नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी, विक्रम और बेताल की बीसवी कहानी, बालक क्यों हसा, चित्रकूट नगर में एक राजा रहता था, एक दिन वह शिकार खेलने जंगल में गया, गूमते गूमते वह रास्ता भूल गया और अकेला रह गया, ठक राजा ने कहा, मैं शिकार खेलने आया हूँ, रिशी बोले, बेटा, तुम क्यों जीवों को मार कर पाप कमाते हो, राजा ने वादा किया कि मैं अब कभी शिकार नहीं खेलूँगा, खुश होकर रिशी ने कहा, तुम्हें जो मांगना हो, मांग लो, राजा ने रिशी कन् बलिदान करो, जो अपनी इच्छा से अपने को दे और उसके माता-पिता उसे मारते समय उसके हाथ पैर पकले। डर के मारे राजा ने उसकी बात मान ली। वो अपने नगर को लोटा और अपने दिवान को सब हाल कह सुनाया। दिवान ने कहा, आप परेशान नहों, मैं उप पाय करता हूं। इसके बाद दिवान ने साथ बरस के बालक की सोने की मूर्ती बनवाए और उसे कीमती गहने पहना कर नगर-नगर और गाउंग गाउंग घुमवाया। ये कहलवा दिया कि जो कोई साथ बरस का ब्राहमन का बालक अपने को बलिदान के लिए देगा और बलि से राजा की भलाए हूगी और आपकी गरीबी मिद जाएगी। माव बाप ने मना किया पर बालक ने हट करके उन्हें राजी कर लिया। माव बाप बालक को लेकर राजा के पास गए। राजा उन्हें लेकर राक्षस के पास गया। राक्षस के सामने माव बाप ने बालक क हाथ पैर पकड़े और राजा उसे तलवार से मारने को हुआ। उसी समय बालक बड़े जोर से हस पड़ा। इतना कहकर बेताल बोला, हे राजन, ये बताओ कि वह बालक क्यों हसा। राजा ने फॉरण उत्तर दिया, इसलिए कि दर के समय हर आदमी रक्षा के लिए अपने की मदद राजा करता है, राजा न कर सके तो आदमी देवता को याद करता है, पर यहां तो कोई भी बालक की साथ न था, मा बाप हात पकड़े हुए थे, राजा तलवार लिए खड़ा था और राक्षस भाक्षक हो रहा था, ब्राहमन का लड़का परोपकार के लिए अपन शरीर दे रहा था, इसी हर्ष से और अच्रच से वह हसा, इतना सुनकर बेताल अंतरधान हो गया और राजा लोटकर फिर उसे ले आया, रास्ते में बेताल ने फिर कहानी शुरू कर दी, धन्यवाद दोस्तों, विक्रम और बेताल की 21 कहानी सुनने के लिए, डिस्क्रिप् मुद दे रहें